Hello everyone, Dark Lykan Tech में आप लोग बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? आई होप बहुत ही ज़्यादा ऑसम एंड फैंटास्टिक होंगे। जैसे कि हमारा Nothing Phone 1 का एक latest update आया है, छोटा सा एक, ये 54 एम बी का अपडेट है, जो कि बेसिकली छोटा सा माइनर अपडेट है, जो कि छोटे से बग्स वगैरह थे उसको भी इंप्रूव किया गया है, रैम एक्सपेंशन भी की गई है, रैम इंप्रूवमेंट भी की गई है। तो डायरेक्टली मैं बता देता हूँ बिना किसी देरी के, इसमें नया क्या है। सबसे पहला हमारा दिखा रहा है डार्क डार्क एनवायरनमेंट में आप लोगों को फेस अनलॉक करने में कुछ इशू आ रहा हो Nothing Phone 1 में, तो आप लोगों का फेस अनलॉक हो जाया करेगा, जो कि अपडेट पिछली बार भी थोड़ा सा इंप्रूव हुआ है। फेस अनलॉक सच में लिटरली थोड़ा थोड़ा फास्ट हो रहा है। सेकंड थिंग को जो अपडेट किया है वो ये है कि इंप्लीमेंटेड रैम एक्सपेंशन। अब इसमें ये अलाउ किया है टेन परसेंट आपका और इंक्रीज़ किया है। लाइक आपके बैकग्राउंड में जो ऐप्स होते थे रनिंग करते थे, जो चालू रहते थे, और जैसे कोई ज़्यादा ऐप्स को ओपन कर लो आप क्लोज हो जाते थे कभी कभी, तो अब, अब जैसे कि टेन ऐप्स थे सपोज दैट, अब वो इलेवन को इंक्रीज़ कर दिया, मतलब टेन थे तो इलेवन बैकग्राउंड में ऐप्स ओपन रह सकते हैं। एक एग्जांपल के तौर पे बोल रहा हूँ, फिर आपके फ़ोन में पंद्रह, सोलह, सत्रह ऐप्स जो भी बैकग्राउंड में रन करते हो, ये सेकंड थिंग है। थर्ड थिंग ये है कि reduce Bluetooth power consumption when device is on stand by at night time. मतलब आपका नाइट में अगर ब्लूटूथ ऑन है तो थोड़ा सा बैटरी कंजम्पशन कम करेगा ब्लूटूथ में, तो ये सब इंप्रूव किया। ये काफ़ी बार मैंने इस चीज़ को नोटिस किया है, ये बहुत बार आ चुका है, और ये कितना इंप्रूव होता है, एक्यूरेट कितना है, मैं नोटिस कर चुका हूँ। ब्लूटूथ मैं नाइट में ऑन नहीं रखता हूँ तो मुझे इतना नोटिस नहीं किया, बट इस बार मैं नोटिस कर लूँगा और वो आप लोगों को अपडेट फ्यूचर में दे दूँगा। बग फिक्सेस में क्या हुआ है, फेस अनलॉक तो जैसे कि आप सिस्टर, मैंने बोला था प्रीवियस टाइम में कि फेस अनलॉक लाइक आपका फेस सिमिलर सा है आपके सिस्टर और आपके भाई का, तो फेस अनलॉक हो जाता है, हिट और मिस वाला खेल करता है, तो सेम एज इट इज़ वही चीज़ में देखने को मिल रहा है। फेस अनलॉक का जो अपडेट आपको नीचे दिखा रहा है रिलेटेड इशूज़, फेस अनलॉक किसी के फ़ोन से भी हो जाता है। और अब ये वाला भी अपडेट आ चुका है बग फिक्सेस, मतलब अभी तक ये बग प्रॉपर तरीके से फिक्स ही नहीं हुआ कि फ़ोटो अगर आपके फ़ोन पॉकेट में फ़ोन होता है, कैमरा चालू होकर फ़ोटो वगैरह ले लेता है बाई मिस्टेक, ये सब चीज़ें। ये तो वैसे मैंने मैंने कभी ये चीज़ नोटिस नहीं की, तो ये कभी हुआ भी नहीं मेरे फ़ोन में, होता हो मैं भी किसी फ़ोन में, तो इसलिए दिया गया। अदर जनरल बग फिक्सेस, जो भी बग्स वगैरह होंगे इस फ़ोन में फिक्स किए गए होंगे। और जो फर्स्ट पे जो ऑप्शन आ रहा है fix an issue adaptive brightness to be occasionally turn off automatically. So ये ऐसा है कि ओकेशनली आपका एडेप्टिव ब्राइटनेस प्रॉपर वे में काम ना कर रहा हो तो उसके लिए है। मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊं गाइस, तो सिचुएशन के अकॉर्डिंग काम ही नहीं करता था। जो हिसाब से एडेप्टिव ब्राइटनेस को काम करना चाहिए Nothing Phone 1 का, ऐसा नहीं था। मतलब सिचुएशन के अकॉर्डिंग वो अडेप्ट कर ही नहीं पाता था। ब्राइट कंडीशन में बैठे हो तो भी लो अप डाउन, मतलब ब्राइटनेस अपने आप बढ़ेगी अपने आप कम होगी, इसी टाइप का सिचुएशन आ रहा था। मे बी इस अपडेट के बाद सही हो जाए, क्योंकि दो से तीन बार तो ये अपडेट आ चुका है, बट ये वाली प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई थी। ये सारी प्रॉब्लम छोटा सा अपडेट है, ज़्यादा बड़ा कोई अपडेट नहीं है, फिफ्टी फोर एम बी का है। सो आप करना चाहे तो कर सकते हैं, इसके लिए कोई एक्सटेंडेड मतलब लंबा वीडियो नहीं खींचना चाहिए मुझे भी। एक काम करते हैं, इस वीडियो को यहीं पर रैपअप करते हैं, और इससे लेकर कुछ इशू आता है या इस अपडेट के बाद में फ़ोन में कोई प्रॉब्लम आती है तो मैं नेक्स्ट वीडियो डेफिनेटली बना ही दूंगा। और कमेंट सेक्शन में बताना ये अपडेट आपके बाद।
कोई हार्मफुल तो लग नहीं रहा है ऐसा कुछ कर सकते हैं।
देखिए ये इतना छोटा अपडेट है, कोई हार्मफुल तो मुझे फील नहीं हो रहा है, बट एक टू एम बी का अपडेट भी आपके फ़ोन को डिस्ट्रॉय कर सकता है, आपकी स्टेबिलिटी बिगाड़ सकता है फ़ोन की, वो चीज़ अलग है। बट अगर कोई इशू आता है मैं नेक्स्ट वीडियो डेफिनेटली बना ही दूंगा। आप ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद आपको नेक्स्ट वीडियो मिल जाएगा अगर इस अपडेट से लेकर कुछ इशू आता है तो। काम करते हैं, इस अपडेट को इंस्टॉल कर लेते हैं और देखते हैं क्या इंप्रूवमेंट आता है। और फ्यूचर में वैसे कोई दिक्कत आती है तो मैं आपको डेफिनेटली वीडियो में बता ही दूंगा।
और ये Update के बाद 24 आवर्स के बाद आपको वीडियो मिल जाएगा अगर इस Update से रिलेटेड कोई भी इशू मेरे फ़ोन में मुझे फील होता है तो। तो दोस्तों अब एक काम करते हैं, इस वीडियो को यहीं पर रैप अप करते हैं, मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए do not forget to like, subscribe, comment and share. Next video तक के लिए बाय बाय।